आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, the question is read the following passage and answer the questions. ठीक है, देखो हमें ये क्वेश्चन जो लिखा हुआ है Horace Denby was dash, तो इसके बाद हमारे पास ऑप्शंस गिवन है, हमें एक ऑप्शन चूज करना है। देखो बेसिकली जो पैसेज है वो किसके अबाउट है, वो जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है Horace Denby, ये एक आदमी है Horace Denby, राइट, एक पर्सन है, इसके बारे में बात हुई हुई है कि he was good and honest citizen, ऐसा लोग सोचते हैं, एवरीवन थॉट, ठीक है, बट वो है नहीं। वो क्या है, वो फिफ्टी इयर्स ओल्ड है, अनमैरिड है, ठीक है, अ, अपने housekeeper के साथ रहता है, फाइन। उसके अलावा he was usually very well and happy, उसके अलावा एक्सेप्ट बता रखा है कि कब नहीं होता। ही मेड एक्सपेंसिव लॉक्स, क्या बनाता है, एक्सपेंसिव लॉक्स बनाता है, ठीक है। उसके बारे में, उसके बाद इसके बारे में कुछ बातें की गई हैं कि he was good and respectable but not completely honest, ठीक है, डिसऑनेस्ट है बेसिकली। उसके बाद बताया गया है कि वो फर्स्ट टाइम ओनली एक बार जो क्या है वो प्रिजन, अ, मतलब उसको जेल हुई हुई है, किसके लिए, ज्वेल स्टील करने के लिए, फाइन। और उसके बाद उसको छोड़ दिया गया, अ, ताकि वो अपनी ऑनेस्ट लाइफ को जी सके। So this was all about the passage, fine. अब जैसा कि यहाँ पे गिवन है कि Horace Denby was dash, तो यहाँ पे ऑप्शंस हमें गिवन है। The first one is old, कि वो बूढ़ा है। हाँ देखो वो लिखा हुआ है ना फिफ्टी इयर्स ओल्ड, जब हम पचास साल के इंसान की बात करते हैं तो ऑब्वियसली वो पचास साल का इंसान जो होगा वो बूढ़ा तो होगा ही, राइट। यानी कि ये जो ओल्ड वाली बात है ये सही है। अब देखो यहाँ पे अनमैरिड भी लिखा है, तो ये अनमैरिड वाली भी बात सही है, पर पूरे पैसेज में ना कहीं पर भी उसके हैंडीकैप होने की बात नहीं की गई है, ठीक है। ऐसा कहीं भी नहीं गिवन है कि वो अनमैरिड है, तो this particular thing is wrong, fine. वो अनमैरिड है ये ठीक है, वो ओल्ड है ये ठीक है, तो हम क्या बोलेंगे ए और बी दोनों करेक्ट हैं, यानी कि ये जो डी पार्ट है ना that is A and B both are correct, ये करेक्ट हो जाएगा। So correct answer of the given question is option D. So this was it, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।